नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। तमिलनाडु में पटाखों में केमिकल मिलाते समय धमाका, 10 की मौत। देश दुनिया के सामने पहली बार रफाल ने दागी मीका मिसाइल। ईडी ने ओडिशा के बीजद विधायक को समन भेजा। तमिलनाडु में कॉटन कैंडी बैन, कैंसर का खतरा था। हरियाणा में tractor march, Punjab toll free. केंद्र में आज अहम चर्चा, बात नहीं बनी तो 14 टीमें संभालेगी आंदोलन। स्वामी रामभद्राचार्य गुलजार को मिलेगा ज्ञानपीठ पुरस्कार। अयोध्या से पुणे लौट रही थी आस्था एक्सप्रेस। स्टॉल पर मुगल बादशाहों की किताबें देख यात्रियों ने की तोड़फोड़ और मारपीट। पाकिस्तान में पूर्व आयुक्त का चुनाव में धांधली का आरोप। दिल्ली के नेहरू स्टेडियम में पंडाल गिरा, 30 को बचाया। उत्तर प्रदेश में पुलिस भर्ती परीक्षा में 38 सॉल्वर गिरफ्तार। दिल्ली विधानसभा में केजरीवाल ने विश्वास मत साबित किया। लखनऊ में राहुल के भाषण स्थल को भाजपा ने गंगा जल से धोया। उत्तराखंड के हल्द्वानी हिंसा के मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक का घर अटैच। कोलकाता में शेरनी का नाम सीता रखने पर हाईकोर्ट पहुंची विहिप। नई दिल्ली में मालगाड़ी पटरी से उतरी एक की मौत। संदेश खाली हिंसा में शामिल tmc नेता गिरफ्तार। मणिपुर में हिंसा की आड़ में हर ट्रक से 25,000 तक वसूल रहे उग्रवादी। अमेरिका में एआई सेक्टर में भारतीयों की संख्या 18% बढ़ी। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।